इस वीडियो में बिल्कुल कंप्लीट डिटेल से बताऊंगा। अगर आप दूसरे को किसी को admin बनाना चाहते हो, अपने पेज की एक्सेस देते हो, प्रॉपर तरीके से किस तरीके से करते हैं, उसमें कितनी सेटिंग्स होती है। और इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि आप जैसे मान लो आपने किसी को admin बनाया है तो परमानेंटली जो भी वो उसके ऊपर कुछ करता है तो उसकी जो हिस्ट्री होती है, जो मैनेजमेंट हिस्ट्री, क्या क्या उसमें छेड़छाड़ की, आप कंप्लीट डिटेल में देख सकते हो। फ्रेंड्स सही बता रहा हूँ, इस वीडियो को लास्ट तक देख लेना, बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो होगा। और इस वीडियो में आपको ये और बताऊंगा कि आपका फेसबुक पेज रिकमेंड हो रहा है कि नहीं, उसका मोनेटाइजेशन स्टेटस क्या है, मतलब बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में इंक्लूड करने वाला हूं। तो दोस्तों इसको लास्ट तक जरूर देखना, अगर आप लास्ट तक नहीं देखना चाहते इसको अभी स्किप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं।
नहीं।
हाँ, लेकिन इस एक चीज़ का वादा करता हूँ, इस वीडियो को आप कंप्लीट देख लोगे तो आपको बहुत कुछ ज़्यादा सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों बाकी बातें बाद में करेंगे, पहले काम की बातें कर लेते हैं।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
चलते हैं सीधे मोबाइल की स्क्रीन पे, मैं बताता हूँ आपको। ये देखिए, जैसे ही मैं अपनी फेसबुक पे क्लिक करता हूँ, सबसे पहले तो मैं ये बताता हूँ जिनको नहीं पता एक प्रोफाइल से फेसबुक पेज पे कैसे स्विच करते हैं। ये देखिए राइट कॉर्नर में आपको ये थ्री डॉट दिखेंगे, जस्ट सिंपल इस पर क्लिक करते हैं और अब देखिए यहाँ पे ये इसको क्लिक करेंगे, ये ऊपर ही ऊपर आपको दिख रहा होगा, ये मेरी प्रोफाइल का नाम है और बाकी दो तीन पेज है इसमें। इसी तरीके से आप जिस पेज पे स्विच करना चाहो बड़ी इजीली कर सकते हैं। फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो होगा, सही बता रहा हूँ, ट्रस्ट मी, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। और ये देखो, जैसे ही उस पर मैंने कोई पेज सेलेक्ट किया, ये इंटरफेस आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे, और फिर वापस से यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं। जैसे ही थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं, अब देखो आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का। जैसे ही सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे, अब देखिए जो इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा, ये दोबारा एक सेटिंग का दिख रहा है, जस्ट इस पर क्लिक करते हैं और अब आपको ऊपर दिख रहा होगा एक पेज सेटिंग्स। इसके अंदर वैसे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन मैं आज आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ये देखो, जैसे ही पेज सेटिंग पे क्लिक किया, ये ऊपर दिख रहा होगा नाम इसका पेज का, और इसमें देखो privacy, page and triggering, public post, इसके बारे में पहले बता चुका हूँ। आज जिस चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ, ये देखो, ये पेज एक्सेस। इसके अंदर दोस्तों invite people to help manage your page and control who has access to. इसके अंदर आप इनवाइट कर सकते हो जिसको आप एक्सेस देना चाहते हो। इसमें देखो ऊपर दिख रहे होंगे आपको दो option, people with Facebook access और एक पीपल विद टास्क एक्सेस। मैं थोड़ा सा पीपल विद टास्क एक्सेस के बारे में बता देता हूँ। इसमें ये यही बता रहा है, अगर आप किसी को इस टास्क एक्सेस में जाके इसको कंप्लीट करते हो तो यही है कि वो इसमें डायरेक्ट स्विच नहीं कर सकता इस पेज के ऊपर, बट वो इसको मैनेज कर सकता है it directly on Facebook, but they can manage it with other tools. Other tools से इसको मैनेज कर सकता है। इसके बारे में बात नहीं करते अभी, जो मेन चीज है वो देखो, ये देखो जिसको हमें एक्सेस देना है इसके ऊपर ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे और अब मैं आपको बता देता हूँ फेसबुक एक्सेस मीन्स। इसके अंदर थोड़ी और बातें बताऊंगा, यही है कि आप क्या क्या चीज़ को एक्सेस करते हो। ये देखो, जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक किया, अब जिसको आपको admin बनाना है, जिसको एक्सेस देना है, इसको आप ध्यान से देखो, बड़ी इजीली यहाँ से आप उसका नाम मेंशन कर सकते हो या सर्च भी कर सकते हो उसका नाम। मैं जैसे एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, मेरी एक कोई दूसरी प्रोफाइल है जिसको मैं admin बना के आपको बताऊंगा। ये देखो, जैसे मनोज यादव, एक कोई प्रोफाइल मेरी दूसरी मैंने बना रखी है, यहाँ पे ये आ चुकी है, आप बड़ी इजीली देख सकते हो दूसरे नंबर पे।
मैं इसके अंदर आपको बताऊंगा कि admin बनाते हैं और किस तरीके से प्रॉपर सेटिंग्स करते हैं। ये देखो, ये आपको दिख रहा होगा, with Facebook access Manoj Yadav can manage the following. आप एक्सेस दे रहे हो तो वो क्या क्या चीजें अभी मैनेज कर पाएगा आपके फेसबुक पेज पे। सबसे पहले है इसमें कंटेंट, क्रिएट, मैनेज और डिलीट पोस्ट। आप समझ गए होंगे, मैनेज और डिलीट पोस्ट कर सकता है, stories and more as the page. और दूसरा दिख रहा होगा message, send and respond to message as the page. वो मैसेज भी सेंड कर सकता है अगर ये एक्सेस देते हो आप उसको, और रिसीव मैसेजेस का। अब आपको एक चीज दिख रही होगी यहाँ पे, community activity, review and respond to comment, remove unwanted content and report activity. वो ये है, कमेंट्स को रेस्पॉन्ड कर सकता है, कोई रिमूव अनवांटेड कंटेंट चाहे तो किसी पोस्ट को डिलीट भी कर सकता है, रिपोर्ट एक्टिविटी। ये चीजें होती है जब हम नॉर्मल एक्सेस देते हैं। मैं ये बता रहा हूँ वो क्या-क्या कर सकता है। अभी इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज है वो आप लोगों को मैं बताऊंगा। ये देखो, इसमें एड्स का है, create, manage and delete ad for the page, आपको दिख रहा होगा। इसमें बता रहा है कि वो एड को डिलीट भी कर सकता है, मैनेज भी कर सकता है, इस तरीके से। ये होता है दोस्तों, ये सारी चीजें वो कर सकता है जब आप एक नॉर्मल एक्सेस देते हो, किसी को admin बनाते हो। अब आप गलती क्या करते हो, बहुत सारे जो गलतियां करते हैं, ये आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे नीचे देखो, allow this person to also have full control. अगर कभी भी आपको अपने पेज की एक्सेस देनी है तो दोस्तों इसको ध्यान से देख लो, जो ऊपर वाली चीज है अगर नॉर्मल एक्सेस दोगे तो सिर्फ वो वही कर सकता है, admin आप ही रहोगे, आपके पेज को हैक नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर सकता। अगर दोस्तों यहाँ पे आपने इस तरीके से कर दिया allow this person to also have full control, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, इसको ध्यान से देखो, इसको कभी भी एनेबल मत करना। इसको आपको तब कर सकते हो जब आप कोई अपना मान लो जैसे फेसबुक पेज सेल करना चाहते हो, बेचना चाहते हो। आप बहुत सारे ऐसे होते हैं जो इस तरीके से करते हैं, जो अपने पेज को बेचते हैं। अब देखो इसमें वो क्या कर सकते हैं, अगर आपने इसको एक्टिव कर दिया तो वो चाहो तो उसको फुल कंट्रोल मिल जाएगा। इसमें बता रहा है remove anyone from the page, किसी को भी रिमूव कर सकता है, आपको भी जो admin, आप जो admin है आपको भी रिमूव कर सकता है, डिलीट कर सकता है। बड़ी इजीली यहाँ पे देख सकते हो, मैं अपने मन से कुछ नहीं बता रहा हूँ, ये फेसबुक खुद बता रहा है। ये फुल कंट्रोल का मतलब ये होता है वो आपको भी admin से हटा सकता है, आपको डिलीट कर। अब बहुत सारे क्या होते हैं, गलती करते हैं, पेज का एक्सेस देते हैं, यहाँ से इसको एनेबल कर देते हैं और फिर बाद में इनको ही admin से हटा देते हैं, इनको वापस admin नहीं बनाते और इनके पेज को हैक कर लेते हैं। तो दोस्तों इस चीज़ का आप ध्यान रखना, इसको आपको कभी भी फुल एक्सेस नहीं देना है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं, अब मैं बता देता हूँ फुल एक्सेस देके और इसमें क्या-क्या चीज़ें होती है, थोड़ा ध्यान से देखना दोस्तों। अब इसमें बता रहा है for your security re enter your Facebook profile password. अगर आप फुल एक्सेस दे रहे हो तो यहाँ पे ये बोल रहा है आप जो आपकी प्रोफाइल का पासवर्ड है जिससे आपने ये पेज बनाया हुआ है उसका यहाँ पे आपको पासवर्ड मेंशन करना पड़ेगा। इसके अंदर यही बता रहा है फुल कंट्रोल हो जाएगा और वो सब कुछ कर सकता है जो उसका मन करे। आपको चाहे तो admin से भी रिमूव कर सकता है, जो उसका मन करे वो कर सकता है, मतलब फुल कंट्रोल। अब देखो यहाँ पे प्रोफाइल का पासवर्ड है, मैं इसमें एग्जांपल के लिए जैसे अपनी प्रोफाइल का पासवर्ड दे देता हूँ, ये देखो, और जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करते हैं ये पासवर्ड लेने में दो तीन सेकंड का टाइम लेता है। इस तरीके से देखिए, an invitation has been sent to Manoj Yadav, आपको दिख रहा होगा। और अब आप एक चीज देखिए, इनविटेशन चला गया उसके पास, उसके पास जो नोटिफिकेशन है उसमें एक इन्विटेशन का वो लिंक जाएगा और वो लिंक के ऊपर ये देखो invite expire in thirty first days, अगर वो 30 दिन 31 दिन पहले से उसको लिंक को क्लिक कर लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है तो admin बन जाएगा। और 30 दिन 31 दिन तक अगर उसको क्लिक नहीं करता है, इनविटेशन को एक्सेप्ट नहीं करता है, तो ये ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाएगा। अब मैं इसके अंदर आपको एक चीज़ और बताऊंगा, आप चाहो तो इसको रिमूव भी कर सकते हो। जैसे मान लो आपने गलती से आपसे यहाँ पे हो गया तो इसको कैसे हटा सकते हैं, उस चीज़ के बारे में बात करेंगे। दोस्तों इस चीज़ को ध्यान से देख लेना, बहुत सारे ऐसी गलतियां करते हैं, अपने पेज का एक्सेस देते हैं और फिर बाद में उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है, उनका पेज हैक कर लिया जाता है। ये देखो जैसे ही उस पर क्लिक किया, व्यू एक्सेस और ये कैंसिल इनवाइट, दो ऑप्शन आप लोगों को दिख रहे होंगे। आप यहाँ से अगर कैंसिल इनवाइट कर दोगे तो ये जो आपने अभी इनविटेशन भेजा है ये अभी यहाँ से हट जाएगा, उसके पास जो इनविटेशन गया था वहाँ से भी रिमूव हो जाएगा। बड़ी इजीली यहाँ से कर सकते हैं आप। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, थोड़ा बैक चलते हैं। जैसे मान लो अपने पेज का एक्सेस दिया है किसी को, दूसरे को admin बनाया है या कुछ भी, उसकी जो हिस्ट्री है वो कैसे देख सकते हैं। पेज मैनेजमेंट हिस्ट्री यहाँ से, this is history of management action taken by people who manage this page. यहाँ से आप कंप्लीट देख सकते हो जिसको आपने एक्सेस दिया है अपने पेज का, admin बनाया है या कुछ भी, वो क्या-क्या उस पेज के ऊपर एक्टिविटी कर रहा है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा, बड़ी इजीली यहाँ से आप देख सकते हो। इसमें ये देखो जो भी एक्टिविटी, जैसे मैं इस पेज का admin हूँ, मतलब मेरी प्रोफाइल का, तो ये जो जो मेरी प्रोफाइल का नाम दिख रहा है यादव जी मनोज, क्योंकि admin जो भी एक्टिविटी करता है पेज के ऊपर यहाँ से आप बड़ी इजीली देख सकते हो। अभी फिलहाल इस पेज का admin मैं ही हूँ, तो यहाँ पे मैंने जो भी एक्टिविटीज़ की है इसके अंदर बड़ी इजीली वन बाय वन इनको देख सकते हो। ये देखो जैसे कोई वेबसाइट का लिंक मैंने चेंज किया था, message is turn off on, ये सेटिंग्स जो मैं इसमें की थी ये कंप्लीट दिखा रहा है। ये आपकी नॉलेज के लिए मैं बता रहा हूँ, इस तरीके से आप देख सकते हो। और फ्रेंड्स अब इसमें बात कर लेते हैं थोड़ी और, थोड़ा बैक चलते हैं। मैं आपकी नॉलेज के लिए एक चीज़ बता देता हूँ। आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे, ये page access, page management history, इनके बारे में तो मैंने बता ही दिया। अब देखो यहाँ पे एक दिख रहा होगा आपको पेज क्वालिटी। इसके अंदर मैं ये बताता हूँ फेसबुक का जो आपका पेज है वो आगे रिकमेंड हो रहा है कि नहीं, उस पर कोई इश्यूज तो नहीं है। ये देखो पेज क्वालिटी, अगर पेज हैज नो इश्यूज तो दोस्तों समझ लेना आपका facebook page पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इससे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो अगर अच्छे खासे कंटेंट अपलोड करोगे तो। अब ये थोड़ा सा इसका देख लो पेज रिकमेंडेशन, इसमें साफ लिख रहा है पेज रिकमेंडेशन और recommendable, content is recommendable, page has no violation. अगर इस तरीके से आपके पेज पे शो हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर यहाँ पे कुछ गड़बड़ दिखाई दे रही है तो दोस्तों आप उसको रिमूव कर लेना। इसके बारे में पहले भी एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, ये सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए चीज़ें बता रहा हूँ। और यहाँ से भी आप कर सकते हो मैनेज admin, जो मैंने यहाँ बताया था अभी आप लोगों को, वहाँ से जाके भी देख सकते हो पेज एक्सेस में, और यहाँ से भी admin को मैनेज कर सकते हो। ये आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए चीज़ मैंने बता दी है। दोस्तों थोड़ी सी बात कर लेते हैं और देखो इस वीडियो मैंने प्रॉपर तरीके से बता दिया। अगर आप अपने facebook page का एक्सेस देना चाहते हो, किसी और दूसरे को एक्सेस देना चाहते हो, तो यार वो फुल कंट्रोल वाली चीज़ है, वो कभी भी वहाँ से एनेबल मत करना। अदरवाइज बहुत सारे ऐसे होते हैं यार, कर भी देते हैं, आपके पेज को ही हैक कर लेंगे, वो आपको admin से रिमूव कर देंगे, खुद admin बन जाएंगे और जितनी भी आपने मेहनत की थी उस facebook page के ऊपर सारी बर्बाद चली जाएगी। और दोस्तों फिर बाद में आपके पास पछताने के अलावा कुछ नहीं होगा। इसका अगर आपको किसी अपने पेज का एक्सेस देना है या कुछ भी उसमें मान लो किसी से चेक करवाना है, पेज को चेक करवाना है, तो उसमें फुल कंट्रोल वाला ऑप्शन एनेबल मत करना। वो सिंपल सी चीज़ें जो मैंने बताई थी, वो सिर्फ मैसेज डिलीट कर सकता है, देख सकता है, पोस्ट डिलीट कर सकता है, इस तरीके से उसको चार पांच चीज़ें नॉर्मल सी ही मिलेगी, उनको ही वो कर सकता है। अगर आपने फुल कंट्रोल वाला कर दिया तो फ्रेंड्स फिर वो आपको admin से भी हटा सकता है और वो खुद admin बन जाएगा आपके पेज का, और फिर उस पेज पे आप कुछ नहीं कर सकते सिवाय पछताने।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
फ्रेंड्स मेरा वीडियो एक दो मिनट की लेंथ ज़्यादा जरूर हो जाती है, लेकिन मैं जिस वीडियो में जो भी कंटेंट मैं बताता हूँ, शेयर करता हूँ, उसमें इतनी सारी इन्फॉर्मेशन होती है, बिल्कुल ट्रूथ। अगर इन चीज़ों पे आप ध्यान नहीं दोगे अभी तो बाद में आपसे गलतियां होने के चांसेस रहते हैं, फिर बाद में आपको बहुत ज़्यादा पछताना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स अब जाते जाते यही कह रहा हूँ, अगर आपको सही में ही लगाओ मैंने कोई अच्छा कंटेंट आप लोगों के साथ शेयर किया है या आपको कुछ सीखने को मिला, तो दोस्तों यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मेरे इस चैनल पे, आपके इस चैनल पे हमेशा आपको अच्छे अच्छे कंटेंट देखने को मिलते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, ध्यान रखिए, बेस्ट ऑफ लक।